नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर कीर्ति है। आज हम डिस्कस करते हैं कि sex rog या फिर सेक्सुअल प्रॉब्लम्स की समस्या शुरू कैसे होती है। तो एक उदाहरण लेते हैं कि एक व्यक्ति जो कि पहली बार ज़िंदगी में सेक्स कर रहा है, उससे पहले कभी सेक्स किया नहीं है, पहली बार जाता है एक लड़की के पास, वहाँ पर बहुत घबराया हुआ है कि पार्टनर क्या सोचेगी अगर वो नहीं कर पाएगा, अगर लिंग में तनाव आता है तो कैसे करना है, क्या करना है, और ये सारे चीज़ों को लेकर सेक्स उसका हो नहीं पाता है। फिर वो वापस आ जाता है। वापस आने के बाद ये ऐसा प्रॉब्लम है जो कि बाकी लोगों से डिस्कस नहीं कर सकते, क्योंकि जब आप डिस्कस करते हो लोग आपका मजाक उड़ाते हैं, बोलते हैं कि आपका नसें ख़राब हो गए हैं, आप बाप नहीं बन पाओगे, आप ज़िंदगी भर कुछ कर नहीं पाओगे, ऐसी चीज़ें बोलते हैं लोग। साथ ही साथ वो यूट्यूब पे जाकर सर्च करते हैं, जहाँ पर बहुत सारे वीडियोस ऐसे हैं जो गुमराह कर देते हैं लोगों को कि बचपन की गलतियाँ करके, बहुत ज़्यादा हस्तमैथुन करके आपने अपनी नसों को ख़राब कर दिया है और उसकी वजह से ऐसी कठिनाई का सामना करना पड़ता है। तो ये सब चीज़ें चलते हुए वो नेट पे देखते हैं कि कहाँ पर इसका इलाज होता है और वो चले जाते हैं कोई बाबा के पास या फिर कोई और लोगों के पास जहाँ जो कि डॉक्टर होते नहीं, और वो क्या करते हैं ना, हाथ में कुछ मशीन पकड़े हुए रहते हैं जिनका कोई भी मेडिकल टेक्नोलॉजी के साथ कोई संबंध नहीं है, और कपड़े उतारने को बोल देते हैं और लिंग पे वो मशीन को रख के बोल देते हैं कि आपका ब्लड फ्लो ख़त्म हो गया है, आपकी नसें एकदम कमज़ोर है और इसके चलते आप कभी बाप नहीं बन पाओगे। और ये चीज़ सुन के वो और ज़्यादा डर जाता है। डरने के कारण क्या होता है, वो फिर उनको एक पैकेज बताते हैं कि हम इतना पैसा लेंगे, आपको कम्प्लीटली ठीक कर लेंगे। और यही सब चीज़ों को चलते हुए लोग गुमराह हो जाते हैं और डर के मारे इधर उधर हो जाते हैं। तो पहला उदाहरण हम देंगे कि लिंग का रोग और दिमाग का कनेक्शन डर का है क्या। तो पहला चीज़ है, अगर हम किसी को बोलते हैं कि अपना दाहिना हाथ उठाओ, जैसे मैंने उठाया, आराम से उठा देगा वो, बायां हाथ उठाओ वो भी उठा देगा वो। लेकिन अगर हम उसको बोलेंगे कि आप अपने लिंग में अभी तनाव लाओ, क्या आप ला पाओगे? नहीं ला पाओगे। क्यों नहीं ला पाओगे? लिंग भी तो आपके शरीर का एक अंग है, वो भी आपकी बात मानना चाहिए। तो लिंग एक ऐसा अंग है जो आपके दिमाग के डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं है, वो आपके इमोशनल फीलिंग के कंट्रोल में है। तो जब आपको सेक्सुअल आकर्षण लगता है तभी जाकर लिंग की तरफ खून का संचालन होता है और इरेक्शन की प्रक्रिया शुरू होती है। तो ये चीज़ हम भूल जाते हैं और इसी के कारण लोगों को लगता है कि लिंग में तनाव नहीं आ रहा है, मॉर्निंग इरेक्शन नहीं आ रहा है, उसके चलते चलते और ज़्यादा डरने लगते हैं। तो डर एक ऐसा इमोशन है जिसके कारण आपका ब्लड फ्लो लिंग की तरफ हो नहीं पाता है। तो सेक्सुअल आकर्षण या फिर आनंदित परिस्थिति में जब सेक्स आपको फील होता है अच्छा, तभी जाकर लिंग में अच्छा खासा तनाव आता है, नहीं तो नहीं आ पाता है। और देखिए, सेक्सुअल रोग कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। इसका सटीक ट्रीटमेंट करवाना, सटीक डॉक्टर के पास जाकर इसका डायग्नोसिस करना जो इसको सटीक रूप से समझ सके, तभी जाकर चीज़ें सही हो जाएगी। और बहुत ही अच्छे मेडिसिन आज के डेट में मिल चुके हैं जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अप्रूव्ड भी है। और ये चीज़ जब आप लोगे, आराम से कुछ ही दिनों में आप बेहतर हो जाओगे। लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि इसके बारे में हम ज़्यादा लोगों से बात नहीं कर पाते और उसकी वजह से हम लोगों का कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है और शादी से कतराते हैं, घर वालों को बोल देते हैं कि हम शादी नहीं करेंगे। और यही सारी चीज़ों को चलते चलते धीरे धीरे डर बढ़ते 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 बहुत ज़्यादा बड़ा रूप लेता है, जहाँ पर कि सेक्स को लेकर उनको डर बैठ जाता है और यही सारे प्रॉब्लम का जड़ होता है।